चलिए दोस्तों, आप सभी को <clears throat> आपके अपने YouTube channel EDUCATION MALL पर एक बार पुनः हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम लोग Sanskrit Grammar का एक पोर्शन लेकर आया हूं दोस्तों, जिसे हम लोग समास यदि बात करें तो समास यदि आप पढ़ना चाहें तो आप पढ़ सकते हैं। तो समास से हम लोग को चार अंक के क्वेश्चन आएगा, लेकिन हमको जब पचास प्रतिशत ऑब्जेक्ट मतलब डबल ऑब्जेक्टिव हो चुका है तो आपका क्वेश्चन समास से आठ रहने की संभावना है। चलिए हम लोग बिना समय को बर्बाद करते हुए हम लोग सेशन को स्टार्ट करते हैं। और यदि बात करें तो हम लोग लाइव नेटवर्क इशू के चलते हम लोग नहीं आ पा रहे हैं, क्योंकि नेटवर्क गांव में उतना रहता नहीं, इसीलिए हम लोग उतना चलिए कर नहीं पा रहे हैं। वाईफाई अगर लगेगी तो चलेगा काम, एयरटेल ऐसे सिम वगैरह आपको सेटिंग नहीं हो पाता इतना है। तो हम लोग संस्कृत व्याकरण में हम लोग आज समास पढ़ने जा रहे हैं। तो समास ज़रा समझ लीजिए, इसको तो हम लोग शॉर्टकट में जल्द से जल्द निपटाने का कोशिश करेंगे। तो समास यदि बोलेगा तो समास के बारे में कहता है कि समास में शब्दों का मेल होता है। समास में किसका मेल होता है? शब्दों का। तो बोलेंगे कि शब्दों के मेल को दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक, तो दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक, तो दो या दो से अधिक शब्दों के मेल को हम लोग बोलते हैं समास। और कहता है कि समास जो है, तो समास का अगर पूछा जाए कि शाब्दिक अर्थ क्या होता है, समास का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, तो समास का शाब्दिक अर्थ संक्षेप होता है। क्या होता है? संक्षेप होता है। तो समास का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? संक्षेप। तो हमने बोला कि दो या दो से अधिक शब्दों के मेल को, दो या दो से अधिक शब्दों के मेल को समास कहते हैं। दो या दो से अधिक शब्दों के मेल को समास कहते हैं तथा समास का शाब्दिक अर्थ संक्षेप होता है। अब जरा देखिए, आपको समझना क्या है समास में। यहाँ पे आपको दो टर्म समझना रहता है। हम लोग को बोर्ड एग्जाम में आता है समास विग्रह। क्या आता है? समास विग्रह। तो समास विग्रह कहता है कि विभक्ति चिन्ह लगाने की क्रिया, समझिएगा इसको, विभक्ति चिन्ह लगाने की क्रिया, विभक्ति चिन्ह लगाने की क्रिया, विभक्ति चिन्ह लगाने की क्रिया। तो विभक्ति चिन्ह लगाने की क्रिया को हम लोग बोलते हैं समास विग्रह। क्या बोलते हैं? समास विग्रह। अगर क्वेश्चन देगा समास विग्रह करिए तो आपको उसमें विभक्ति चिन्ह लगाना पड़ेगा। क्या लगाना पड़ेगा? विभक्ति चिन्ह। तो विभक्ति चिन्ह लगाने की क्रिया को हम लोग बोलते हैं समास विग्रह। एक हम लोग को टर्म आता है आपको समासिक शब्द। क्या आता है? समासिक शब्द। एक हम लोग का शब्द आता है समासिक शब्द, या तो इसी को बोलते हैं समस्त पद। क्या बोलेंगे? समस्त पद। तो इसको आप लोग बोलिएगा, हमने अगर बोला यहाँ पे समासिक शब्द या समस्त पद तो बोलना पड़ेगा आपको विभक्ति चिन्ह हटाने की क्रिया, विभक्ति चिन्ह, विभक्ति चिन्ह हटाने की क्रिया, हटाने की क्रिया, हटाने की क्रिया। तो विभक्ति चिन्ह हटाने की क्रिया को हम लोग बोलते हैं समस्त पद या समासिक शब्द। तो हमने तीन टर्म्स जाना। एक टर्म हमने सीखा समास। तो समास कहता है दो या दो से अधिक शब्दों के मेल को, दो या दो से अधिक शब्दों के मेल को क्या कहते हैं? समास कहते हैं। आगे कहता है समास का शाब्दिक अर्थ पूछेगा तो क्या होता है? संक्षेप होता है। इसमें हमने दो टर्म हम लोग को सीखना है। एक होता है समास विग्रह। क्या होता है? समास विग्रह। तो बोलता है विभक्ति चिन्ह लगाने की क्रिया को, विभक्ति चिन्ह लगाने की क्रिया को सुन लीजिए, विभक्ति चिन्ह लगाने की क्रिया को समास विग्रह कहते हैं। आगे लिखा गया है समासिक शब्द या तो समस्त पद, समासिक शब्द या तो समस्त पद। तो विभक्ति चिन्ह हटाने की क्रिया को हम लोग बोलते हैं समस्त पद या समासिक शब्द। यहाँ पे हम लोग को अब बात करें तो हम लोग को समास पहचानने आना चाहिए, समास का डेफिनेशन आना चाहिए। तो समास का यदि बात करें तो समास का जरा भेद वगैरह समझिए आप लोग। समास का भेद, समास का भेद। तो समास का यदि भेद अगर आपसे बोल रहा है तो आपको एक ट्रिक याद रखना है। ट्रिक क्या है जो आप लोग जानते होंगे, ऐसे इसका नाम सुने होंगे। ट्रिक हम लोग बोलते हैं कि अब तक दादा, अब तक दादा, चाहे दादी बना लीजिए, अब तक दादी छह समास, अब तक दादी क्या समास? छह समास। अगर सवाल देगा कि समास के कितने भेद होते हैं तो बताना पड़ेगा कि समास के छह भेद होते हैं। समास के कितने भेद होते हैं तो समास के आपको छह भेद होते हैं। अब इसका ज़रा नाम याद कर लीजिए। तो हम लोग बात करें तो यह आपको फर्स्ट हो गया, सेकंड हो गया, थर्ड हो गया, फोर हो गया, फाइव हो गया, सिक्स हो गया। तो first, second, third, four, five, six. तो अ का मतलब होता है अव्ययी भाव समास। अ का मतलब होता है अव्ययी भाव समास। अ का मतलब क्या होता है? अव्ययी भाव समास। तो अ का मतलब हमने बोला अव्ययी भाव समास। ब का मतलब हमने बोला, दूसरा अगर बोला जाए तो ब का मतलब होता है बहुव्रीहि समास। क्या होता है? बहुव्रीहि समास। तो आप लोग बोलिएगा कि ब का मतलब होता है बहुव्रीहि समास। तीसरा यहाँ पे लौक रहा है त का मतलब होता है तत्पुरुष समास, तत्पुरुष समास। तो त का मतलब हो गया आपको तत्पुरुष समास। यहाँ पे आपको क है तो क का मतलब है कर्मधारय समास। क्या है? कर्मधारय समास। तो यहाँ पे आपको आ गया कर्मधारय समास। यहाँ पे यदि बात करें तो द का मतलब है यहाँ पे एक द्वंद्व समास। कौन समास? द्वंद्व समास। और यहाँ पे दी का मतलब है दिग्गु समास। दी का मतलब क्या है? दिग्गु समास। तो दी का मतलब हो जाएगा आपको दिग्गु समास। दी का मतलब हो गया क्या? दिग्गु समास। तो चलिए सबसे पहले तो यदि हम लोग बात करें तो आपको हो गया द्वंद्व समास, तत्पुरुष समास, यहाँ पे अव्ययी भाव समास और यहाँ पे बहुव्रीहि समास हमने लिख दिया, कर्मधारय समास लिखा। तो अगर क्वेश्चन देगा समास के कितने भेद होते हैं, तो समास के कितने भेद होते हैं? छह भेद होते हैं। कितने भेद? छह भेद। समास के कितने भेद? छह भेद। याद रखिएगा, अब तक दादी छह समास। अ से अव्ययी भाव, अ से बोलिएगा अव्ययी भाव, ब से बोलिएगा बहुव्रीहि, ब से बोलिएगा बहुव्रीहि, त से तत्पुरुष, क से कर्मधारय, द से द्वंद्व, दी से दिग्गु। अब इसका तो आपने नाम सुना, अब इसका डिफिनेशन यदि बात करें तो इसमें आपको कहता है कि प्रथम पद प्रधान हो, बोलिएगा प्रथम पद प्रधान हो। तो जिस समास में प्रथम पद प्रधान होता है, प्रथम पद प्रधान होता है, जिस समास में प्रथम पद प्रधान होता है, जिस समास में प्रथम पद प्रधान होता है उसको बोलते हैं अव्ययी भाव समास। तत्पुरुष अगर बोलेगा तो बोलिएगा जिस समास में अंतिम पद प्रधान होता है, जिस समास में अंतिम पद प्रधान होता है, जिस समास में अंतिम पद प्रधान होता है, जिस समास में अंतिम पद प्रधान होता है उसको तत्पुरुष समास कहते हैं। द्वंद्व समास, तो द्वंद्व समास में आपको बोलना पड़ेगा जिस समास में दोनों पद प्रधान होता है, दोनों पद प्रधान होता है, जिस समास में आपको दोनों पद प्रधान होता है, दोनों पद प्रधान होता है तो इसको बोलते हैं द्वंद्व समास। शायद आप लोग को नीचे दिख रहा होगा, आशा करते हैं। चलिए दिख तो रहा है, ऐसे आप लोग को याद रखना पड़ेगा। तो हमने बोला अस का मतलब हो गया अव्ययी भाव समास, जिस समास में प्रथम पद प्रधान होता है उसको अव्ययी भाव समास कहते हैं। त का मतलब हो गया तत्पुरुष समास, जिस समास में अंतिम पद प्रधान होता है उसको तत्पुरुष समास कहते हैं। जिस समास में दोनों पद प्रधान होता है उसको द्वंद्व समास कहते हैं। जिस समास में कहता है कोई पद प्रधान नहीं हो, या इसी को बोलते हैं जिस समास में अन्य पद प्रधान हो, तो जिस समास में न तो प्रथम पद प्रधान हो न तो द्वितीय पद प्रधान हो, तो बोल सकते हैं अन्य पद प्रधान हो। क्या अन्य पद प्रधान हो तो ओकरे बोलते हैं बहुव्रीहि समास। तो देगा क्वेश्चन, जिस समास में अन्य पद प्रधान होता है उसको क्या बोलते हैं, तो बहुव्रीहि समास बोलते हैं। आगे कहता है कर्मधारय, तो कर्मधारय अगर बोल रहा है तो कर्मधारय आपको बोलना पड़ेगा जिस समास में दोनों पद एक ही विभक्ति में हो, दोनों पद एक ही विभक्ति में हो, दोनों पद एक ही विभक्ति में हो, तो जिस समास में दोनों पद एक ही विभक्ति में होता है उसी को हम लोग बोलते हैं कर्मधारय समास। क्या बोलते हैं? कर्मधारय समास। आगे लिखा गया है दिग्गु समास, तो दिग्गु समास कहता है कि जिस समास का प्रथम पद संख्यावाची हो, जिस समास का प्रथम पद संख्यावाची हो, प्रथम पद संख्यावाची हो उसी को बोलते हैं दिग्गु समास। तो सबसे पहले तो आपको डिफिनेशन याद होना चाहिए। जिस समास में प्रथम पद प्रधान हो उसको बोलते हैं अव्ययीभाव समास। जिस समास में अंतिम पद प्रधान हो उसको तत्पुरुष समास। जिस समास में दोनों पद प्रधान हो उसको हम लोग बोलते हैं द्वंद्व समास। जिस समास का प्रथम पद संख्यावाची हो, प्रथम पद संख्यावाची हो उसको बोलेंगे दिग्गु समास। और यदि बात करें जिस समास में दोनों पद अगर एक ही विभक्ति में हो उसको बोलते हैं कर्मधारय समास। जिस समास में अन्य पद प्रधान हो उसको बोलते हैं बहुव्रीहि समास। तो इस तरह से आपको समास का भेद भी याद हो गया। अब इसको संस्कृत में कैसे देगा जो आप समझिए।
अगर बोलेगा अव्ययी भाव समास को, तो अगर आपने याद किया, अव्ययी भाव समास को आपने याद किया क्या कि प्रथम पद प्रधान हो, तो इसमें आपको लिख देगा पूर्व पदार्थ, पूर्व पदार्थ प्रधानो, पूर्व पदार्थ प्रधानो अव्ययी भाव, अव्ययी भाव, अव्ययी भाव। तो आपको बोलना पड़ेगा पूर्व पदार्थ प्रधानो अव्ययी भाव, पूर्व पदार्थ प्रधानो अव्ययी भाव। दिखाई पड़ रहा है? सॉरी, चलिए तो मैंने बोल दिया पूर्व पदार्थ प्रधानो अव्ययी भाव, तो अव्ययी भाव समास हो जाएगा। यदि बात करें यहाँ पे आपको दिग्गु समास को यहाँ पे लिखता हूँ, तो दिग्गु समास में याद रखिएगा संस्कृत में आपको संख्या पूर्वो दिग्गु, संख्या पूर्वो दिग्गु, संख्या पूर्वो दिग्गु, संख्या पूर्वो दिग्गु ऑब्जेक्टिव देगा संख्या पूर्वो दिग्गु। किस समास का डिफिनेशन है, किस समास को कहा जाता है, तो संख्या पूर्व दिग्गु, दिग्गु समास को कहते हैं। किसको कहते हैं? दिग्गु समास को। तो आपको बोलना पड़ेगा संख्या पूर्व दिग्गु किसको कहते हैं, दिग्गु समास को कहते हैं। यहाँ पे द्वंद्व समास को आप संस्कृत में बोल सकते हैं चार्थे द्वंद्व। क्या बोलिएगा? चार्थे द्वंद्व। क्या बोलिएगा? चार्थे द्वंद्व। तो आप बोल सकते हैं द्वंद्व समास को हम लोग बोल सकते हैं चार्थे द्वंद्व, चार्थे द्वंद्व। यहाँ पे अगर तत्पुरुष समास के बोले तो अंतिम पदार्थ प्रधानो तत्पुरुष, इसको यदि बोलना रहे तो बोलिएगा अंतिम पदार्थ प्रधानो तत्पुरुष। तो अंतिम पदार्थ प्रधानो तत्पुरुष, इसका आपको डिफिनेशन हो जाएगा। बहुव्रीहि समास में अन्य पदार्थ प्रधानो बहुव्रीहि, कर्मधारय समास आपको दोनों पद एक ही विभक्ति में हो तो उसको आप बोल सकते हैं। तो मुझे आशा करते हैं कि आप लोग को डिफिनेशन याद हो चुका होगा। एक बार पुनः मैं इस बात को रिपीट कर देता हूँ, बड़ा शॉर्टकट हमने बताने का प्रयास किया ताकि आपको याद हो जाए। हमने बोला कि अगर बोलेगा समास किसको कहते हैं तो बोलिएगा दो या दो से अधिक शब्दों के मेल को समास कहते हैं। समास का अगर अर्थ पूछेगा तो शाब्दिक अर्थ समास का क्या होता है, संक्षेप होता है। आगे हमने लिखा समास विग्रह, विभक्ति चिन्ह लगाने की क्रिया को बोलते हैं समास विग्रह। क्या बोलते हैं? समास विग्रह। आगे लिखा गया है समासिक शब्द या समस्त पद, समासिक शब्द या समस्त पद विभक्ति चिन्ह हटाने की क्रिया को बोलते हैं समासिक शब्द या समस्त पद। आगे कहता है समास का भेद, तो समास के कितना भेद? छह भेद। अब तक दादी छह समास, अब तक दादी छह समास। अ से अव्ययी भाव, ब से बहुव्रीहि समास, त से तत्पुरुष समास, क से कर्मधारय समास आपको हो जाएगा, कहीं पे लिखा है यहाँ पे। द से द्वंद्व समास, द से द्विगु समास। अब देखा अव्ययी भाव समास किसको कहते हैं, तो बोलिएगा जिस समास में प्रथम पद प्रधान हो उसको अव्ययी भाव समास कहते हैं, जिस समास में अंतिम पद प्रधान हो उसको तत्पुरुष समास कहते हैं, जिस समास में दोनों पद प्रधान हो उसको द्वंद्व समास कहते हैं, जिस समास का प्रथम पद संख्यावाची हो उसे हम लोग द्विगु समास कहते हैं, जिस समास में अन्य पद प्रधान हो उसको बहुव्रीहि समास कहते हैं, और जिस समास में दोनों पद एक ही विभक्ति में हो उसको हम लोग बोलते हैं कर्मधारय समास।
चलिए हम लोग कुछ हम लोग और ट्रिक के माध्यम से समझते हैं कि आपको पहचान कैसे करना है कि कौन सा किसमें आपको द्विगु समास होगा, किसमें आपको द्वंद्व समास होगा। आपको हमारे साथ देखना होगा, कम से कम पाँच मिनट अभी और लगे रहिए, जितना हो सकता है मैं करने का प्रयास करूँगा। मान लिया जाए हमने एक आपको पहचानने का एक छोटा सा तरीका आपको बना दिया, इसमें किसमें मैं लेता हूँ सबसे छोटा समझ लीजिए द्विगु समास। चलिए हम लोग द्विगु समास की तरफ जरा बढ़ते हैं। अगर द्विगु समास अगर बोलेगा तो द्विगु समास के बारे में हमने अभी जिक्र किया कि द्विगु समास के बारे में अब दो बात जाने कि प्रथम पद संख्यावाची हो, तो जिस समास में प्रथम पद संख्यावाची हो, जिस समास में प्रथम पद संख्यावाची हो, जिस समास में प्रथम पद संख्यावाची हो उसी को आप लोग बोलते हैं द्विगु समास। या तो इसको हमने बोला संख्या पूर्वो द्विगु, क्या बोला? संख्या पूर्वो द्विगु, संख्या पूर्वो द्विगु, संख्या पूर्वो द्विगु। तो कहने का मतलब संख्या मतलब इसमें आपको लगा रहेगा दो तीन चार। अब दो तीन चार अगर लगा रहेगा तो आपको मानना पड़ेगा वहाँ पे द्विगु समास है। और सबसे यदि बात करें द्विगु समास का नोट अगर ध्यान रखें आप, द्विगु समास को आप लोग बनाना है तो सभी को सभी को सभी को षष्ठी बहुवचन में बदलें, षष्ठी बहुवचन में बदलें, तो सभी को षष्ठी बहुवचन में बदलें। आपको नोट याद रखना है। षष्ठी बहुवचन क्या होता है, तो शब्द के लास्ट में आपको नाम अगर लग जाएगा तो इसी को बोलते हैं षष्ठी बहुवचन। तो आपको शब्द के लास्ट में आपको नाम लग जाएगा तो इसको बोलते हैं षष्ठी बहुवचन। क्या बोलते हैं? षष्ठी बहुवचन। चलिए आप लोग को दिखाई पड़ रहा है इधर। तो हमने बोला कि अगर सभी को आप षष्ठी बहुवचन में बदल दीजिएगा तो यही आपको हो जाएगा द्विगु समास। देखिए जरा इसको, इस पर हमने एग्जाम्पल कुछ लिया, जैसे हमने लिख दिया, मान लिया जाए आपको त्रिफला लिखा, त्रिफला, तो सबसे पहले तो देगा कि त्रिफला में कौन सा समास है, देखिएगा त्रि लगा हुआ है तो त्रि का मतलब है तीन, तो अगर संख्या मिल जाएगा तो आपको मारना है द्विगु समास। क्या मारना है? द्विगु समास। जैसे हमने लिख दिया त्रिभुज, क्या लिखा? त्रिभुज। तो मेरे को ये बता दीजिए यहाँ पे त्रि लौक रहा है, जब त्रि लौक रहा है तो त्रि मतलब हो गया तीन, तो तीन संख्या है, तो जब संख्या पूर्व द्विगु होता है तो इसमें आपको मारिएगा द्विगु समास। हमने यहाँ पे अगर मान लिया जाए कि लिख दिया चतुर्भुज, क्या लिख दिया? चतुर्भुज। अगर आपने चतुर्भुज लिखा तो बता दीजिए चतु है तो चतु माने चार, चतु माने चार, तो यहाँ पे संख्या दिख जाए तो आपको हो जाएगा द्विगु समास। अब इसको हमको बनाना कैसे है, तो त्रि है अब फल है, त्रि है और कुछ है फल है, तो इसको त्रि को भी बदलो षष्ठी बहुवचन में, फल को भी बदलो षष्ठी बहुवचन में। तो त्रि का षष्ठी बहुवचन होता है त्रया नाम। क्या होता है? त्रया नाम। त्रि का क्या होता है? त्रया नाम। त्रि का क्या होता है? त्रया नाम। त्रि का क्या होता है? त्रया नाम। फिर से बोल दीजिए, त्रि का क्या होता है? त्रया नाम। फल का क्या होगा? फला नाम। फल का क्या होगा? फला नाम। क्योंकि बदलना है षष्ठी बहुवचन में, षष्ठी क्या बहुवचन में, तो त्रि का हो जाएगा त्रया नाम, फल का हो जाएगा फला नाम, त्रि का हो जाएगा त्रया नाम, फल का हो जाएगा फला नाम, और लास्ट में आपको जोड़ देना है समाहार, बदले तथा लास्ट में आपको जोड़ देना है समाहार, समाहार।
समाहार दिखाई पड़ रहा होगा शायद आप लोग को, नहीं तो आप लोग सुन लीजिएगा। हमने बोला कि अगर द्विगु समास अगर आपको बताना है तो जिस बोलिएगा कि जिस समास में प्रथम पद संख्यावाची हो, जिस समास में प्रथम पद संख्यावाची हो उसी को बोलते हैं द्विगु समास। इसको संस्कृत में अगर देगा तो बोलिएगा संख्या पूर्वो दिग्गु। क्या बोलिएगा? संख्या पूर्वो दिग्गु। अब बोला हमने इसको बनाना कैसे है, विग्रह कैसे करना है। विग्रह मतलब विभक्ति इसमें लगाने की क्रिया को विग्रह कहते हैं। अब समस्त पद कैसे करते हैं, तो समस्त पद मतलब विभक्ति चिन्ह हटाने की क्रिया को। तो यहाँ पर त्रि का मतलब होता है त्रया नाम आपको बोलना बनाना पड़ेगा, फल का बनाना पड़ेगा फला नाम षष्ठी बहुवचन, और जोड़ दीजिएगा समाहार, तो त्रया नाम फला नाम समाहार, त्रया नाम फला नाम समाहार। तो इसको हम लोग लिख देते हैं आपको त्रया नाम, त्रया नाम फला नाम फला नाम, और जोड़ देते हैं समाहार, समाहार। ये हो गया इसका विग्रह। त्रिफला का त्रिभुज लिखा गया है तो इसका विग्रह क्या कीजिएगा, त्रया नाम, त्रया नाम, सॉरी त्रया नाम लिखता हूँ, त्रया नाम, त्रया नाम, भुजा नाम, भुजा नाम, भुजा नाम, और जोड़िएगा समाहार, समाहार। यहाँ पे चतु लिखा तो चतु का हो जाएगा षष्ठी बहुवचन चत्वारा नाम, चत्वारा नाम, चत्वारा नाम, भुजा नाम, और हो जाएगा समाहार। क्या हो जाएगा? समाहार। जैसे हमने आपको और एग्जाम्पल अगर दिया, जैसे आप लोग को दे देगा पहचानने के लिए पंचवटी, पंचवटी, तो पंचवटी, पंच मतलब पांच, तो पंचवटी में कौन समास, तो आपको द्विगु समास। तो पंचानाम बटानाम समाहार लिखेंगे, पंचानाम बटानाम समाहार। अगर मान लीजिए लिखे कि पंचामृतम, पंचामृतम, तो आपको बोलना पड़ेगा पंचानाम अमृतानाम समाहार। कोई अगर बोले पंचभुज, क्या बोले पंचभुज, तो बोलेंगे क्या पंचानाम भुजानाम समाहार। सबको बदल देना है, षष्ठी बहुवचन में जोड़ देना है समाहार, तो आपको हो जाएगा द्विगु समास। क्या हो जाएगा? द्विगु समास। तो हम आशा करते हैं कि आपको द्विगु समास भी समझ में आया होगा। इसका कुछ एग्जाम्पल और यदि बात करें तो आप लिख सकते हैं, जैसे आपको लिख दिया जाए एग्जाम्पल के तौर पर अष्टाध्यायी, क्या लिखा? अष्टाध्यायी, अष्टाध्यायी, तो अष्टाध्यायी कहने का मतलब अष्ट मतलब आठ, कोई लिख दिया तो अष्टानाम अध्यायानाम समाहार, कोई लिख दिया सप्ताह, सप्ताह, तो सप्ताह में कौन समास है, तो सप्त आपको संख्या, संख्या दिखाई पड़ रहा है, तो सप्त का मतलब है सात, तो सप्ताह नाम आहा नाम समाहार। तो इस तरह से मुझे आशा है कि आप लोग द्विगु समास पहचान लीजिएगा। अब देखिए मैं एक चीज़ और यहाँ पे बात करता हूँ, बस थोड़ा सा ज़्यादा नहीं। अब अगर द्वंद्व समास की मैं बात करूँ, कौन समास? द्वंद्व समास। तो द्वंद्व समास में कहता है कि दोनों पद प्रधान हो, दोनों पद प्रधान हो, और एक लाइन लिखा चार्थे द्वंद्व, क्या लिखा? चार्थे द्वंद्व, क्या लिखा? चार्थे द्वंद्व। इसमें आपको लगा रहेगा च, च चाहे और लगा रहेगा, च या कौची और। जैसे कोई लिख देगा माता च पिता, रामा च लक्ष्मण, सीता च गीता, मोहन च सोहन, तो कहने का मतलब अगर च लग जाएगा तो च मिल जाएगा तो मार दीजिएगा कौची द्वंद्व समास। च मिलेगा तो मार दीजिएगा द्वंद्व समास, उड़ा देना है धर के एकदम। अगर च मिल जाएगा तो उड़ा दीजिएगा द्वंद्व समास। अगर संख्या मिल जाएगा तो आपको उड़ा देना है कौची, संख्या मिल जाएगा तो क्या उड़ाना है, संख्या मिलेगा तो द्विगु समास। अब देखिए ये भी हो गया, ये भी हो गया। अब यहाँ पे अगर बात करें तो हम लोग को तत्पुरुष, अव्ययी भाव, बहुव्रीहि समास, कर्मधारय समास, हम लोग को जो भी समास अभी बचा हुआ है जो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक इस वीडियो को पहले आप इसको याद कीजिए। हम लोग कल आते हैं दोस्तों, लाइव में नहीं आ पा रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे नेटवर्क से नहीं, जब तक वाईफाई नहीं होगा इशू बी एस एन एल वगैरह का तब तक संभव नहीं है। तो चलिए आज भर की इतना ही, आज भर के लिए इतना ही। तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। Take care, God bless you, best of luck for board exam. आप लोग तैयारी करते रहिए, किसी प्रकार का कोई दिक्कत हो तो आप लोग कमेंट करें और आप लोग दोस्तों को अपना बताइए, चैनल को शेयर करें और सब्सक्राइब कीजिए। चलिए धन्यवाद, ओके, गुड बाय।